जय हिंद सभी को। SSC GD 2021 वाले जितने मेरे अपने कैंडिडेट हैं सब के लिए ये हम स्पेशल वीडियो बना रहे हैं। कोई भी बाहरी कैंडिडेट ये वीडियो ना देखें, क्योंकि आप सभी अमीर बाप के बेटे हैं। आप सभी अच्छा कोर्स खरीद के कहीं पढ़ लें, आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, बात ख़त्म है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि General Knowledge जो है, जो कि 25% रोल है उसका आपके सिलेबस में, आपको पता है। 25 नंबर का गणित, 25 नंबर का रीजनिंग, 25 नंबर का जीके जीएस और 25 नंबर का हिंदी या इंग्लिश आपके सिलेबस में है। तो सबसे बहुत और सबसे बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये है आप ही लोग का, मतलब मेरे अपने कैंडिडेट का, कि सर General Knowledge को किस प्रकार से अच्छा किया जाए, किस किस टॉपिक से कितने सवाल आते हैं और हम लोग मैक्सिमम कैसे इसको जो है अच्छा कर सकते हैं, मैक्सिमम अंक इसमें कैसे पा सकते हैं। तो उसी की रिगार्डिंग ये वीडियो है। ठीक है, तो आइए आपको समझाने का हम प्रयास करते हैं कि ये जीके जो आप देख रहे हैं ये 25 नंबर का आता है और 25 प्रश्न है, 25 नंबर है, 0.25 माइनस मार्किंग है इस बार के एग्जाम में, सीबीटी में जो होगा आपका। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो आपसे हम कर रहे हैं, ये सब इतना तोड़ के शायद आपको कोई नहीं बताएगा, और ये तो अभी हम आपको General Knowledge के बारे में बता रहे हैं। इसके बाद आपको बताएंगे मेन चीज़ जो हिंदी और इंग्लिश के लिए अलग-अलग बताएंगे कि हिंदी में वो 6 टॉपिक कौन है जिसको पढ़ने के बाद आप 22 प्लस मार्क्स ला सकते हैं। ठीक है, तो आइए पहले इसको हम क्लियर कर लेते हैं कि देखिए जीके जो बना हुआ है सर, ठीक है, इसको वास्तव में 3 पार्ट में बांटा गया है। SSC GD का ही हम बात कर रहे हैं, स्पेशल एसएससी कांस्टेबल जीडी 2021 का ही बात कर रहे हैं। तो 3 पार्ट वो कौन सा है? एक आपका आता है जनरल स्टडी, जिसको शुद्ध हिंदी में आप कहते हैं सामान्य अध्ययन। दूसरा आता है सर जनरल साइंस, जो होता है सामान्य विज्ञान। और तीसरा होता है करंट अफेयर, जिसको आप लोग जो है मतलब समसामयिक घटना कहते हैं, आप समझते होंगे इसके बारे में। करंट अफेयर जो ताज़ा घटना घटित होता है उसके बारे में। ठीक है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि क्या अब बाबर हुमायूं वाला चैप्टर पढ़ने से लाभ होगा आपको? तो ऐसा नहीं है। हम ये बताने के लिए ये वीडियो नहीं बना रहे हैं कि जीके में किस किस टॉपिक से मतलब प्रश्न पूछे जाते हैं, ये बताने के लिए नहीं बना रहे हैं। हम सिर्फ आपको ये बताना चाहते हैं कि आप लोग उतना ही पढ़िए जितना आए, फालतू बहुत कुछ है। अगर आप हिस्ट्री ही पढ़ना चाहते हैं तो हिस्ट्री 3 है, 3 तो हिस्ट्री है मोटा मोटा दिखा दें आपको, मध्यकालीन, प्राचीन वाला और आधुनिक वाला। दिमाग ख़राब हो जाएगा, कुछ नहीं कर पाइएगा। हिस्ट्री से मात्र 2 क्वेश्चन मिलेगा। वही ना हम बताना चाहते हैं कि फालतू चीज़ मत पढ़िए। देखिए अब आप यहाँ पे आइए, समझाते हैं आपको थोड़ा सा अच्छा से, शुद्ध हिंदी में समझिए।
जनरल स्टडी जो कि 10 नंबर का रहने वाला है, एक या आधा नंबर आगे पीछे होगा सर, मैक्सिमम नहीं होगा। जनरल साइंस जो कि 10 नंबर का रहने वाला है। करंट अफेयर जो कि 3-4 नंबर आता है, लेकिन हम इसको 5 नंबर लिख देते हैं आपके लिए, समझे कि नहीं, फुसलाने के लिए आपको कि चलिए आप लोग करंट अफेयर बोलते हैं तो 5 नंबर आ जाएगा। ऐसा बात है नहीं, लेकिन लिख दिए। कितना हुआ, 10 10 20 5 25, 25 मार्क्स तो हो गया इसमें। अब समझिए इस 10 नंबर में जनरल स्टडी जो सामान्य अध्ययन है, इसमें क्या-क्या ज़रूरी है, आप किसको अधिक अगर फोकस करेंगे तो आपका नंबर अच्छा आएगा। आजकल ऐसा कहीं, कहीं भी सवाल नहीं पूछता है सर कि बताइए अकबर की मौसी का नाम क्या है और हुमायूं के दादी का नाम क्या है, कहीं अब ऐसा सवाल आपको नहीं मिलेगा। एक समय था, समय चेंज होता रहता है, सिलेबस चेंज होते रहता है, लेवल भी चेंज होते रहता है, इसलिए हम 2021 के बारे में बता रहे हैं। सुनिए, अगर हम आपको वो सब घटना बताने लगे कि सीबीटी जो कंडक्ट करवाते टीसीएस, उसका क्या आधार है, तब तो और ये भी अच्छा बात होगा, लेकिन उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। इसलिए बोलते हैं शायद आपको लाभ हो हमसे जुड़ के रहने के बाद। तो ये जनरल स्टडी जो है सर, इसमें अगर आपको 10 में अच्छा अगर मैक्सिमम 8 नंबर तक अगर लाना है तो क्या करना होगा आपको, ये ज्योग्राफी ज़्यादा पढ़ना होगा आपको, ठीक है। ये ज्योग्राफी है, ये पॉलिटी है, और ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है जिसको आप लोग संविधान कहते हैं। ये पॉलिटी हो गया आपका राजनीतिक शास्त्र या राज्य व्यवस्था, ठीक है। इकोनॉमिक हो गया आपका अर्थशास्त्र, और ये हम लास्ट में हिस्ट्री लिखे हैं जो अभी आपको बताए बाबर हुमायूं वाला सिस्टम, इतिहास। तो ये, ये इतना, ये 5 चैप्टर जो हम लिखे हैं इसमें, ये जो आप ज्योग्राफी देख रहे हैं, सबसे बड़ा बात कि आपका जीके जीएस मजबूत कहाँ से होगा, तो आप कहीं से पढ़िए, लेकिन हम अपने कैंडिडेट के लिए बोल रहे हैं कि 10 बजे कोई चलता है, आपको पहले पढ़ने का मौका देते हैं एक दिन पहले, उसके बाद उसी से प्रश्न पूछा जाता है। वो टेलीग्राम ग्रुप का नाम है all India SSC GD group, आप टेलीग्राम पर सर्च करके घुस जाएं, उसमें चलता है, ठीक है। तो सबसे अधिक क्वेश्चन रहेंगे आपके ज्योग्राफी में, उसके बाद पॉलिटी में, उसके बाद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, इकोनॉमिक्स से 1-2 प्रश्न रहेगा, बाकी हिस्ट्री से जो बचा लास्ट में दे दिया। सबसे महत्वपूर्ण बात जनरल साइंस में आइए। अगर आपका जनरल साइंस मजबूत हो गया तो आपका जीके मजबूत हो जाएगा 100%। जनरल साइंस मजबूत करने के लिए आपको पता है कि जनरल साइंस में साइंस में क्या है, साइंस में तो यही 3 चीज़ है ना, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जो आप लोग पढ़ते आ रहे हैं छठा सातवां से, वही चीज़ है। इसमें हम अभी विशेष चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि हम जो चला रहे हैं क्विज में अपने हिसाब से सिस्टम, उसमें हम एक पेज इसका भी उठा रहे हैं, एक पेज इसका भी उठा रहे हैं, कभी 2 पेज इसका, कभी एक पेज इसका, ठीक है। दोनों को मिला के इस प्रकार से चल रहे हैं कि स्टूडेंट का बोल्ड होते जा रहा है। अब जो स्टूडेंट 2-4 नंबर नहीं जानता था वो भी अब बना रहा है, तो खुशी का बात है कि नहीं।
उसके बाद है तीसरा पॉइंट है करंट अफेयर। करंट अफेयर में पूछने वाला मेन मेन बात क्या है, तो योजना। अब देखे होंगे कि बाबू नरेंद्र मोदी ने, बहुत मेहनती लड़का है नरेंद्र मोदी, लगातार खाली योजनाओं का निर्माण करते रहता है। आज ये योजना का उद्घाटन किया, बताइए कि जो है उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है, समझे कि नहीं, रसोई गैस से। इस प्रकार का क्वेश्चन करंट अफेयर में आपको पढ़ना है। स्पोर्ट्स से संबंधित मतलब खेलकूद से संबंधित, खेलकूद से मतलब सिर्फ अपना भारत का नहीं, वो विम्बलडन वाला खेल सब, मतलब इंटरनेशनल खेल सब, किसको मिला, कौन सा मेडल जीता। जैसे इस बार देखिएगा नीरज राय वाला पूछेगा, सॉरी नीरज चोपड़ा वाला पूछेगा, ठीक है। और इसके बारे में हम घुसेंगे, अभी घुसे नहीं, बोले करंट अफेयर <clears throat> करंट अफेयर अभी किसी को पढ़ना ही नहीं है, हम तो बता रहे हैं करंट अफेयर पढ़ने का हम समय देंगे खूब, और अगर आपको 10 दिन करंट अफेयर पढ़ा देंगे तो उसी क्वेश्चन आएगा। उसके बाद आता है यह है इंटरनेशनल और रिलेशन, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर चर्चा। और यह है इंटरनेशनल वार एक्सरसाइज, मतलब अंतर्राष्ट्रीय युद्ध अभ्यास जो होता है कि भैया जो है सूर्य किरण एक युद्ध अभ्यास का नाम है, वो किन दो देशों के बीच लड़ा गया, मतलब अभ्यास किया गया। कभी आप देखते हैं कभी जो है भारत और चीन के बीच युद्ध अभ्यास होता है, अपना ट्रेनिंग ट्रेनिंग लेने के लिए प्रैक्टिकल करता है, <clears throat> तो उसको कुछ ना कुछ नाम दिया जाता है, तो वो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, वो पूछा जाता है आपसे। मेरे हिसाब से करंट अफेयर में अगर आपको ये चार चीज़ अगर हम पढ़ा दिए तो आपका काम ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। एक्स्ट्रा बात हम इसमें क्या करने वाले हैं वो सुन लीजिए। एक्स्ट्रा बात हम क्या करेंगे, General Knowledge आप जान रहे हैं, General Knowledge में सबसे महत्वपूर्ण यही दोनों पार्ट है। मेरे हिसाब से करंट अफेयर 3 नंबर का पूछ ले बहुत है। करंट अफेयर अभी मत पढ़िएगा, हम बता रहे हैं फिर से, करंट अफेयर अगर पढ़ना है, अगर आपके पास विशेष समय है तब तो ठीक है, हल्का हल्का 10 मिनट 20 मिनट दे सकते हैं अभ्यास के लिए, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका जनरल साइंस, उसके बाद जनरल स्टडी। जनरल स्टडी में आप जब भी घुसें प्रयास करें, यह ये ये तीन जो लेवल आप देख रहे हैं, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब भारतीय संविधान, भारतीय राज्य व्यवस्था और भूगोल, ये तीनों एक ऐसा चीज़ है सर कि हम आपको बोल सकते हैं कि हो सकता है कि इसी के अंदर से 8 नंबर आ जाए प्रश्न आपका। और ये हम अपने मन से नहीं बोल रहे हैं, ये पूरा प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन का एनालिसिस करने के बाद बोल रहे हैं, ठीक है। और जो टीसीएस का हम देख रहे हैं लगातार क्वेश्चन, यही है उसका आधार। अब 1-2 नंबर आप मान लीजिए इसमें 5 नंबर नहीं आया, इसमें 3 नंबर ही आया, ठीक है।
मान लीजिए इसमें तीन नंबर आया, तब इधर बढ़ जाएगा एक नंबर, इधर एक नंबर बढ़ गया, तो उस प्रकार से आप चल सकते हैं। तो कुल मिलाकर बात यही है सर कि अगर आप जीके जीएस को अच्छा करना चाहते हैं तो विशेष ध्यान आप जनरल साइंस पर दे दीजिए, और अगर जनरल स्टडी पर ध्यान देते हैं तो इन तीनों पर विशेष ध्यान दे दीजिए। उसके बाद ये दोनों हो ही जाएगा और बाकी करंट अफेयर हम चला ही देंगे लास्ट में। अभी करंट अफेयर <clears throat> मेरा गला ख़राब हो गया यार, सर्दी हो गया है। अभी करंट अफेयर पर विशेष ध्यान ना दें आप लोग, ठीक है। और अगर आपका थोड़ा सा मिटाते हैं हम, ऐसे समझिए लिखाएगा कि नहीं रे, अगर आपका 25 में से अगर 20 नंबर भी आ जाता है तो आप टॉपर क्लास के स्टूडेंट रहेंगे। बस चलिए, हमको समय मिलेगा तो फिर आपसे बात करेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।